Hey hi friends, welcome back in my new video. और मेरे पास आप सबके लिए फिर से एक सक्सेस स्टोरी है। आज मेरे साथ है अनुमेहा जैन और अनुमेहा बेसिकली भोपाल मध्य प्रदेश से बिलोंग करती है और अभी इन्होंने सी एम ए क्वालिफाइड किया है और इनका कैंपस प्लेसमेंट भी हुआ है एसेंचर में एज ए फंक्शनल कंसल्टेंट। इनको भी जॉब भी मिली है cma campus placement में। तो सुनते हैं अनुमेहा की स्टोरी, आपको बहुत इंस्पायर भी करेगी because अनुमेहा ने सी एस भी क्वालिफाइड कर रखा है और अभी सी ए फाइनल में भी है और इनकी अभी एज बहुत कम है, 25 इयर्स की एज में C S C M A complete कर चुकी है, प्लस सी ए फाइनलिस्ट है, एसेंचर में जॉब लिया एज ए फंक्शनल कंसल्टेंट। तो बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो में जो आपको सीखने और समझने को मिले। प्लीज़ वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। So hi Anumeha, how are you?
Hello sir, मैं बहुत अच्छी हूँ, आप कैसे हैं सर?
मैं बहुत अच्छा हूँ और thanks कि आप मेरे प्लेटफॉर्म पे आए और अपनी आप स्टोरी शेयर कर रहे हो मेरे साथ।
Sir it's an honour for me कि मुझे ये चांस मिला है और ये अपॉर्चुनिटी मिली कि मैं स्टोरी शेयर कर पाई हूँ।
ओके ग्रेट। सो लाइक आपको कैंपस में जब ऑफर मिला cma campus में, तो like how was your feeling as a functional consultant? आप एसेंचर में एक न्यू जर्नी स्टार्ट करने जा रहे हो।
सर अगर ऑनेस्टली बताऊँ तो पहले तो बिलीव ही नहीं हो रहा था कि सच में करा है, क्योंकि कैंपस का आपको भी पता होगा कि बहुत पूरे दिन तक चलता है, सुबह आठ बजे से लेके साढ़े पाँच पे कंफर्मेशन मिला, तो एंड तक आते आते तो मैंने होप छोड़ दी थी। मैं बोल रही थी पापा को कि मैं घर जा रही हूँ, यहाँ पता नहीं कब बताएंगे, और मैं बैठी थी वेट कर रही थी उतनी देर के लिए लोग कुछ खा के आ जाती हूँ, तो मैंने ब्रेक लिया और फिर उन्होंने तब अनाउंस करा, और फिर जब मैं ब्रेक लेकर आई तो उन्होंने बताया कि you have been selected, तो वो बहुत ही प्राउड फीलिंग थी। मैंने आपको कॉल किया, फिर घर पे बताया, तो सर मतलब एकदम मैजिकल फीलिंग थी वो।
राइट, ग्रेट। सो अच्छा, आपके जर्नी मेरे साथ कैसी?
सर वहाँ पे इतना कंपटीशन भी था दिल्ली कैंपस में कि लगा कि चलो मिल गया है तो बहुत ही अच्छा।
नहीं, डेफिनेटली दिल्ली कैंपस में थोड़ा सा ज़्यादा कंपटीशन था, कंपनीज कम थी, right?
Ji
So then like next question मेरा ये था कि आपको मेरे साथ आपकी जर्नी जो एक महीने की थी, डेढ़ महीने की थी अपनी, वो कैसी रही आप?
सर उसका सबसे बड़ा एग्जांपल ये है कि मैंने बस मार्च में ज्वाइन किया था और एक महीने बाद मैं सेलेक्ट हो गई। मैंने थर्ड मार्च को ज्वाइन की थी आपकी क्लासेस और थर्ड अप्रैल को मेरा सिलेक्शन हो गया।
राइट,
तो सर वो बहुत ही मतलब बहुत ही इंटरेस्टिंग जर्नी थी, बहुत ही लर्निंग वाली थी सर। मतलब सिर्फ आपने एक छोटी से छोटी चीज़ भी बताई कि फोल्डर का कलर कैसा होना चाहिए, क्या करना है, शूज बेल्ट के साथ मैच करना है, other than that H R questions practice किए सर। डेली जो आपके जूम पे सेशंस रहते थे से बोलने की प्रैक्टिस हुई, कॉन्फिडेंस बढ़ा, क्योंकि हम लोग सिर्फ पढ़ते रहते हैं सर, तो उसका आइडिया नहीं होता कि कैंपस में क्या करना है। तो आपने सर एकदम हाथ पकड़ के जैसे गाइड किया, मैं कभी भी फ़ोन कर सकती थी और आप हमेशा कॉल बैक करते थे। इनफैक्ट मुझे याद है कि सर कैंपस के वक्त भी थोड़ी सी कंफ्यूजन हो रही थी, तो आपसे मैंने पूछा कि अब एच आर राउंड के बाद नेक्स्ट क्या होगा, तो उसमें भी सर आपने गाइड किया। तो मुझे तो ऐसा लगा कि मुझे अब कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ प्रिपेयर करना है, बाकी सब आप देख रहे हैं सर।
राइट,
ऐसा था मेरे लिए।
तो बहुत अच्छा। अच्छा, जब आपको ऑफर मिल चुका था देन फिर आपने अपने पेरेंट्स को बताया, उनका रिएक्शन कैसा था?
सर वो बहुत ही खुश थे। पहले जब ये टाइम लग रहा था तो मेरे पापा ने बोला कि टेंशन मत लो, हो जाएगा, ठीक है अपन देख लेंगे। फिर मेरे पापा भी मेरे साथ गए थे क्योंकि मैं डायरेक्ट मुंबई पीपीओ से दिल्ली गई थी।
हम्म।
तो पापा एकदम मतलब आंखों में उनके आंसू आ ही गए थे लगभग, पर उन्हें जाहिर नहीं किया ज़्यादा। बहुत खुश थे, मम्मी को तो बिलीव नहीं हो रहा था। तो सर बहुत ही प्राउड मोमेंट था वो कि आप फर्स्ट इंटरव्यू दे रहे हो और वो क्रैक हो रहा है, वो भी एक्सेंचर में सर। तो बहुत ही अच्छा लगा।
ग्रेट। सो स्टार्ट करते हैं। लाइक आप ऑलरेडी आपने सी एस कंप्लीट कर रखा है, सी ए फाइनल में भी हो, आपने सी एम ए क्वालिफाई कर लिया है, तो लाइक आप सी एम ए कोर्स कैसे आपने ज्वाइन करने के बारे में आपने सोचा कि आपको सी एम ए भी करना चाहिए?
जी। जी। ओके सर, मतलब मैं टेंथ से बताती हूँ कि टेंथ में मेरा ये तो डिसाइडेड था कि पीसीबी और पीसीएम नहीं लेना है, साइंस बैकग्राउंड में मैं नहीं जा पाऊंगी, तो कॉमर्स तो डिसाइडेड था।
Okay.
फिर मेरे कजिन भैया थे, वो सीएमए कर रहे थे, तो उनसे उनके थ्रू मुझे पता चला कि अच्छा ऐसा कुछ कोर्स होता है।
Okay.
उस वक्त मुझे इतना आइडिया नहीं था। तो उन्होंने एक लाइन बोली थी कि अगर कॉमर्स कॉस्टिंग में कोई मास्टर होता है ना तो वो सीएमए होता है। कॉस्टिंग में उसकी बहुत अच्छी पकड़ होती है, अदर सब्जेक्ट तो है ही, बट कॉस्टिंग में अगर कुछ भी इन एंड आउट बोलना है तो वो सीएमए ही होता है। और सर एपीजे अब्दुल कलाम का भी एक कोट है कि अगर हमें अपने देश की इंडस्ट्रीज को बढ़ाना है तो सीएमए की बहुत ज़रूरत है।
राइट.
इन चीज़ों ने इंस्पायर किया मुझे कि मुझे भी एक्सपर्ट नॉलेज तो चाहिए ही है। तो मैंने सर फिर ट्वेल्थ के बाद इनरोलमेंट कर दिया और फाउंडेशन से सर फिर जर्नी स्टार्ट की।
ओके सर, ट्वेल्थ के बाद ही आपने सी एम ए में भी एडमिशन ले लिया?
जी सर। जी सर।
और और सी एस में कब लिया था फिर आपने?
सर सीएस में मैंने लेट लिया, दो साल बाद लिया, जब मेरी आर्टिकलशिप स्टार्ट हो गई थी सीए की। तो मतलब मुझे ऐसा है सर कि नॉलेज एक्विजिशन में बहुत इंटरेस्ट है, रीड करना बहुत पसंद है। तो सीएस भी ऐसी हुआ कि मेरी फ्रेंड कर रही थी, मैंने उसकी बुक्स देखी तो मुझे लगा ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है, ये हमें पता होना चाहिए सर, वो स्टार्ट कर दी मैंने।
गॉड। अच्छा, आपके थ्योरेटिकल सब्जेक्ट काफ़ी स्ट्रांग होगी और आप कैसे इतने सारे थ्योरी को आप लंबे समय तक आप रिटेन कर पाते हो? बिकॉज सी एस में भी काफ़ी थ्योरी टॉपिक्स है, सारे लॉ ही हमें पढ़ना है, राइट?
सर। जी।
अप्रॉक्स लाइक मैंने चेक किया था इंटर उसका जो एग्जीक्यूटिव लेवल होता है उसमें से एट में से सेवन सब्जेक्ट तो थ्योरेटिकल ही थे।
जी सर।
जी सर जी।
तो वो कैसे आप रिटेन कर पा रहे थे?
और अप्रॉक्स कुछ हम सिक्सटी प्लस लॉज पढ़ते हैं ओवर द ड्यूरेशन सीएस में। इंटरेस्ट आपको पढ़ने में मजा आती है। और सर सेकंड ये है कि अपने आप को जानना पड़ता है। जैसे सर मैं ऐसी हूँ कि मेरी शॉर्ट टर्म मेमोरी कम है, जैसे आप अभी कुछ बोलेंगे मैं भूल जाऊंगी दो सेकंड बाद, लेकिन लॉन्ग टर्म मेमोरी शार्प है कि अभी याद कर ले तो दस साल बाद भी याद रहेगा। सर वो हमें अपने आप को पहचानना पड़ेगा कि कैसे है। जैसे कुछ लोगों की शॉर्ट टर्म अच्छी है तो वो एग्जाम के एक घंटे पहले पढ़ लेंगे उनको याद रहेगा। मुझे एक, एक घंटे पहले का याद नहीं रहेगा, लेकिन अगर मैंने उसको दो तीन बार रिवाइज कर लिया तो वो बहुत देर तक याद रहेगा। तो अपने आप को जानना कि हमारी शॉर्ट टर्म अच्छी है, लॉन्ग टर्म अच्छी है, और उस अकॉर्डिंग फिर आप पेयर कर सकते हो। और सर दो या तीन रिवीजन अगर हो जाते हैं तो फिर बहुत अच्छे से याद रहता है, फिर आप लाइफ टाइम कभी नहीं भूल सकते। जैसे अपन अकाउंटिंग सर, जैसे अकाउंटिंग में भी होता है कि हमें जर्नल एंट्रीज एकदम रटी हुई रहती हैं, तो वो बार बार जितनी बार हम प्रैक्टिस करते हैं ना सर, तो वो याद हो जाता है। तो फर्स्ट is आप अपने आप को पहचानो कि मेरी मेमोरी शॉर्ट टर्म अच्छी है, लॉन्ग टर्म अच्छी है, और उस अकॉर्डिंग स्ट्रैटेजी बनाओ। और सेकेंड है कि रिवीजन, दो या तीन रिवीजन।
ओके। अच्छा आपने
सर मैं बहुत इमेजिन करके, सॉरी सर इंटरप्ट करूँ, मैं बहुत इमेजिन करके पढ़ती थी कि अगर मैं कोई लॉ पढ़ रही हूँ तो मैं किसी को पढ़ा रही हूँ, मैं ऐसे पढ़ती थी। मेरे लिए वो बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता था कि मैं अकेले रीड नहीं कर रही हूँ सेबी, किसी को समझा रही हूँ, अच्छा सेबी ये ये करता है तुम्हें पता है, तो बहुत इंटरेस्टिंग हो जाती थी पढ़ाई करना।
ग्रेट। अच्छा मैं ये पूछ रहा था, आपकी इंटर्नशिप भी थी, आपने सीए भी कर रहे थे उस टाइम, आप फिर आप सीएस में भी आ गए, आपका सीए में भी चल रहा था, तो इतने सारे सब्जेक्ट, लाइक हम एट सब्जेक्ट के बारे में सोचते हैं कि हम कैसे मैनेज करें, और आप इतने सारे सब्जेक्ट एक साथ आप मैनेज कर रहे थे, तो ये आखिर क्या क्या स्ट्रेटेजी थी जो आप फॉलो करते थे मल्टीपल क्वालिफिकेशन को एक साथ परस्यू करने के लिए?
सर फर्स्ट स्ट्रैटेजी थी कि मैं लोड नहीं लेती थी, मैं बिल्कुल टेंशन नहीं लेती थी। मुझे इतना पता है कि जितना मस्त रहते हैं ना उतना ज़बरदस्त होता है। जैसे ही टेंशन ले लो, एक कंधे पे बोझ लेके घूमो कि ये करना है, तीन कोर्स कर रहे हैं, तो वो और नहीं होता। तो मैं बहुत मस्त रहती हूँ, जब पढ़ने का मन नहीं हो रहा है मैं मूवी देख लेती हूँ, गाना सुन लेती हूँ, पर जब पढ़ रही हूँ तो हंड्रेड परसेंट वो है। सर मैं अपने टाइम को मैनेज करती थी ऐसे कि मतलब मुझे पता था कि नेक्स्ट मंथ से मुझे ये एग्जाम देना है, फिर उसके बाद ये देना है, तो वो स्केड्यूल बहुत अच्छे से बना रखा था। कई बार नहीं भी फॉलो होता था, हम सब ह्यूमन बींग्स हैं तो कई बार नहीं होती है सारी स्ट्रैटेजी, लेकिन मैं कोशिश करती कि वैसे ही चलूँ जैसा प्लान करा है, और एकदम मस्त रहो, ज़्यादा टेंशन मत लो, पॉजिटिव रहो, हो जाएगी चीज़।
ओके। अच्छा, आ, आपने इंटर्नशिप भी किया है, और तो आप स्टूडेंट्स को क्या सजेस्ट करना चाहते हो, लाइक कितना टाइम का मिनिमम इंटर्नशिप उनको करना चाहिए? जैसे फिफ्टीन मंथ तो कंपलसरी है, but apart from fifteen month और क्या क्या एरियाज हैं जो उनको ज़्यादा एक्सप्लोर करना चाहिए ड्यूरिंग द इंटर्नशिप, because आपने मल्टीपल एरियाज भी आपने एक्सप्लोर किए हैं।
सर मेरा ऐसा है कि इंटर्नशिप ऐसा पीरियड है कि आप हर एक टॉपिक को टच कर लो, मैक्सिमम को जितना टच कर सके, आप कॉस्टिंग तक ही लिमिटेड ना रह जाओ, आप कॉस्टिंग भी करो, आप डीटी भी देख लो, आईडीटी भी देख लो, फाइनेंस का भी देख लो। तो इस, या तो मिड साइज फर्म में ये पॉसिबल रहता है कि हम डीटी भी देख पाते हैं, आईडीटी भी देख पाते हैं, और थोड़ा बहुत जो भी कॉस्टिंग का कॉस्ट ऑडिट वो भी कर ही लेते हैं। सर मेरा यही सजेशन रहेगा कि मिड साइज फर्म कर रहे हैं, और अगर किसी को ज़्यादा मतलब डाइवर्स चाहिए तो आप दो तीन फर्म्स में स्विच भी कर सकते हैं। सर मैंने यही करा था कि एक भोपाल बेस्ड फर्म में करा था, फिर मुंबई में एक सीए फर्म में करा क्योंकि मुझे इंटरनेशनल टैक्सेशन और ट्रांसफर प्राइसिंग का एक्सपोजर चाहिए था, और फिर यहाँ भोपाल में ही मैंने कॉस्टिंग की प्रोफाइल में भी दोबारा काम किया कि वो इंडस्ट्रियल एरिया है मंडीदीप यहाँ पे, तो उसका आइडिया लग जाए कि कैसे इंडस्ट्रीज वर्क करती हैं।
ओके ग्रेट। अच्छा, हम्म, एक क्वेश्चन ये था, आ, यार मैं ये पूछ रहा था, लाइक आपने सी एस भी आप जब आप क्वालिफाई किए थे और देन आप सी एम ए के लिए आप है, राइट? आपका साथ में चल रहा था, तो फिर आपने ये नहीं सोचा कि मैं सी एस कंप्लीट हो चुका है तो मैं उधर भी अपना कुछ जॉब स्टार्ट करूँ और साथ के साथ मैं अपना सी एम ए या फिर सी ए को कंटिन्यू रखूँ?
अ, सर पहले मुझे ऐसा था कि ये पढ़ाई का पीरियड चल रहा है अभी, तो अभी पहले पूरी कंटिन्यू कर लेती हूँ, क्योंकि सर मतलब सीएमए आपको पता ही है टफ कोर्स है, तो वो जॉब के साथ मैनेज करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। तो सीएस मेरा क्लियर हो गया, तो मेरा पहले मोटिव था कि मुझे सीएमए क्लियर करना है, सीए क्लियर करना है, और फिर जॉब तो मिल ही जाएगी, जब नॉलेज अगर रहेगा तो जॉब तो मिल ही जाएगी। सर पहले पढ़ाई पे थोड़ा हो।
अच्छा, आपको जो कैंपस से एसेंचर का ऑफर मिला तो कैंपस में एसेंचर ने क्या पैकेज ऑफर किया था?
Sir ten point nine six lakh plus variable उनका।
Ten point
हाँ हाँ हाँ।
ओके, वेरिएबल अलग से और चेन्नई लोकेशन से, राइट?
जी sir, ji sir.
Great. So apart from this बात करते हैं, लाइक मैंने जो आपको नोट्स प्रोवाइड किए थे, मेरे बुक बंडल्स थे, वो आपको कैसा लगा था?
सर वही एक सेवियर थे पढ़ाई करने के लिए, क्योंकि वापस सीएमए की बुक्स तो नहीं पढ़ पा रहे थे, तो आपकी जो धनवेदा बुक थी वो तो बहुत ही मतलब बेस्ट थी, उसके जो सारे क्वेश्चन थे वन लाइनर क्वेश्चन, वो मैंने बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर किए। और इनफैक्ट आईडीटी और सैप का मेरा इतना नहीं था सर मतलब एक्सपोजर इंटर्नशिप के दौरान, तो जो इंटरव्यू रिलेटेड क्वेश्चंस हैं वो मैंने आपकी बुक से ही पढ़े सर। और इनफैक्ट आपने जो टेस्ट सीरीज भी डाली हुई है वो भी मैंने अटेम्प्ट की थी देखने के लिए कि मेरी प्रिपरेशन कैसी चल रही है। तो सर आप ही के मटेरियल को ही रेफर कर रहा है।
मेरा जो कोर्स कंटेंट बंडल है सब परफेक्ट है, राइट?
यस सर, बहुत ही इंटरेक्टिव भी है, ऐसा नहीं कि बोर होके पढ़ रहे हैं, एकदम इंटरव्यू ओरिएंटेड क्वेश्चंस ही हैं उसमें, तो बहुत मजा आई सर, पढ़ने में भी मजा आई और यूजफुल भी बहुत रहा इंटरव्यू के लिए।
ओके। अच्छा, आप स्टूडेंट्स को क्या क्या सजेशन देना चाहते हो कि ड्यूरिंग द उनको कोर्स क्या क्या चीज़ें नहीं करनी चाहिए अगर वो पास करना चाहते हैं एग्जाम?
सर फर्स्ट है कि किसी से कंपैरिजन मत करो, सबकी जर्नी अलग है, किसी का अभी क्लियर हो रहा है, बाद में क्लियर हो रहा है, आज इसने एक चैप्टर पढ़ लिया, मेरा तो आधा भी नहीं हुआ, ये मत करो। सब अपने अपने टाइम जोन में है, किसी को जल्दी याद हो रहा है, किसी को लेट याद हो रहा है। जैसे सर मेरे साथ ही है, मुझे ना बहुत देर से याद होगा, लेकिन फिर वो याद रहेगा तो लॉन्ग टर्म के लिए। अब मैं किसी ऐसे से कंपेयर करूँ जिसका एक घंटे में हो गया, तो सर मैं डिप्रेशन में ही चली जाऊंगी। तो आप अपनी इंडिविजुअल जर्नी पे फोकस करो, अपने आप को पहचानो कि मुझे कैसे याद होता है, मेरी क्या स्ट्रैटेजी रहनी चाहिए, इंस्टेड कि किसी और के फॉलो करो। फर्स्ट तो ये, सेकंड टेंशन मत लो। मतलब हमें बोला जाता है कि डिसिप्लिन, ये सब मोटिवेशन, वो सब ज़रूरी है, लेकिन टेंशन लेने से ना चीज़ें और बिगड़ जाती है। तो आप ना इजी होके पढ़ो, हंड्रेड परसेंट दो आप जो पढ़ रहे हो वो है। सर थर्ड है कि अपनी बॉडी और माइंड का बहुत ध्यान रखो। मतलब बॉडी का तो हम रखते ही हैं कि एक्सरसाइज करना, थोड़ी बहुत अच्छा खाना खाना, लेकिन माइंड के लिए कि आप कैसा कंटेंट कंज्यूम कर रहे हो, आप कैसी मूवीज देख रहे हो। मतलब अगर आप नेगेटिव कंटेंट देखोगे ऑटोमेटिकली आपके थॉट्स नेगेटिव होंगे और फिर वो पढ़ाई में भी इफेक्ट होगा। तो कंटेंट पे बहुत ध्यान रखो, पॉजिटिव और ऐसी चीज़ जो आपको इंस्पायर करे, मोटिवेट करे, वो देखना चाहिए।
राइट। अच्छा, लाइक आपने सीएमए फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर किया था या फिर आपके अटेम्प्ट्स लगे थे CMA journey?
Sir foundation first attempt में हुआ था, उसमें भोपाल में फर्स्ट रैंक आई थी मेरी। फिर उसके बाद इंटर में मेरे एग्रीगेट कम थे, तो वो वाला अटेम्प्ट में बोथ ग्रुप फिर क्लियर नहीं हुए। नेक्स्ट अटेम्प्ट में बोथ ग्रुप क्लियर हुए और मुझे फिर एक लर्निंग भी मिली कि एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ना चाहिए। मेरी आदत है कि बहुत इन डेप्थ में पढ़ने बैठ जाती थी, तो वो एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ना चाहिए। फिर सर फाइनल में भी ये हुआ कि फर्स्ट अटेम्प्ट जब दिया तो बोथ ग्रुप्स क्लियर नहीं हुए और एक सब्जेक्ट में कम थे मार्क्स, फिर वो उस सब्जेक्ट को बहुत पढ़ा और फिर एग्जेम्पशन ही आई, फाइव प्लस थे। तो सर मतलब यही है कि मुझे ये लगा कि जब नहीं आया तो इंस्टेड ऑफ वो रोने धोने से बेटर है अपनी कमियों पे काम करो और नेक्स्ट टाइम बेस्ट करो। और
Right right. So basically मैंने इसलिए पूछा because बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे पास क्वेरी मैसेज करते हैं कि सर हमारे अटैम्प्ट लग चुके हैं तो क्या कैंपस में हमारे लिए कुछ पॉसिबिलिटीज़ हैं या फिर हमारा कुछ नहीं हो सकता। तो इसलिए मैंने आपसे पूछा और स्टूडेंट्स को आइडिया लग जाएगा कि यार अटैम्प्ट लगने से भी कोई ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं है, जॉब्स डेफिनेटली मिलेगी अगर हम सही तरीके से काम करेंगे।
जी मेरा भी वहाँ पे एक्सपीरियंस था जो मैं, मैं कैंपस में गई कि कुछ बच्चों के फोर फाइव अटेम्प्ट से ज़्यादा भी थे, लेकिन फिर भी उन्हें जॉब मिली।
Apart
तो वो नॉलेज और स्किल्स जो हैं उस वो बहुत मैटर करती है, कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत मैटर करती है।
right so apart from this any other suggestions आप स्टूडेंट्स को आप देना चाहते हो?
सर यही है जो मैंने पहले बोला कि तो ज़बरदस्त होगा, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने माइंड मतलब बॉडी और माइंड का ध्यान रखो क्योंकि पूरी जर्नी में वही है, पॉजिटिव रहना है। और बाकी सर आपकी कोचिंग तो लेना ही है, तो वो एक बहुत ही इजी रास्ता हो जाएगा कैंपस में जाने के लिए, वरना अगर तो पढ़ाई करने के बाद हम जब जाते हैं तो हमें कुछ आइडिया नहीं है, तो कैंपस एक ही बार होता है, उसका बेस्ट यूटिलाइजेशन करने के लिए सर की क्लासेस, मतलब मुझे तो सीनियर से पता चली नहीं, और फिर मैं उनको बहुत थैंक यू बोल चुकी हूँ अभी तक तीन चार बार कि आपने थैंक यू रेफर करा सर को, तो यही सजेशन है।
ओके, ग्रेट ग्रेट। वो भी एसेंचर में है, अब आप भी एसेंचर में जा रहे हो तो बहुत अच्छा है। सो होप सो कि आप फ्यूचर में और भी अचीवमेंट लो। आप जल्दी से आपका सीए इस बार आपने पेपर दिया है, होप सो कि आप सीए क्वालिफाइड भी हो जाओ और आप और भी कुछ न्यू अचीवमेंट्स अपने लाइफ में लो। यही मेरे विशेज है आपके लिए।
थैंक यू सर, और मैं किसी भी तरह अगर कंट्रीब्यूट कर पाऊँ तो sir I will be very grateful for that.
Sure sure sure, we can do it. All the best.
ठीक है, थैंक यू सर.